आराध्य देव की चण में वंदन, आदरने समणीजी उपस्तित भायोतता मेहना, कर्म प्रकृतिका थोपड़ा हमारा सल रहा है, इसके अंतरकत आज हम गोत्र कर्म के पढ़ेंगे, तो गोत्र कर्म किसे कहते हैं, जो पुद्गिल आत्मा की प्रतिष्ठा, अप्रतिष्ठा म निमित बनते हैं, उसे गोत्र कर्म कहा जाता है, यानि जीव को अच्छी या बोरी द्रिष्ठी से देखे जाने में, जो निमित बनते हैं, उसे गोत्र कर्म करते हैं, यानि गोत्र कर्म के हिसाब से जीव को या तो प्रतिष्ठित कुल में जन्म मिलेगा, या अप्रतिष् प्रतिष्ठा पुल जिसमें उनकी प्रतिष्ठा होंगी, ऐसे प्ल में उनका जन्म होगा, यदि प्रतिष्ठी पुल है, जिसकी कोई प्रतिष्ठा नहीं, इज्जत नहीं, ऐसे प्ल में भी गोत्र कर्म की हिसाब से जन्म हो जाता है, तो ये गोत्र कर्म है, वो दो प्रकार है उच्छगोत्र ओन्नीजजडर्गोत्र है लाइनि शूसे स्कारी कुल krijste कूल जिसमें सन्षकार अच्छे हैं एक ऐसा कुल होता है जिसमें सब्सकार अच्छी है होते हैं अधको लगहाएं दो प्होंद कूंतर पारिवास dzisiaj कहां संसकारी कुल, निज को तरका मतनु है, पू संसकारी कुल, यानि जिसके संसकार बिल्कुल भी अच्छे नहीं, उनकी प्रतिष्टा भी नहीं, उनके संसकार भी अच्छे नहीं, जहाँ सब कुछ चलता है, नोन्वेज भी चलता है, डिंग भी चलता है, सब कुछ चलता है, न सोने का टाइम फेक्षा है नग, मतलब परिबार के सदस्य में भी आपस में प्रेम नहीं है, हर दिन तू तू मेमे होता रहता है, वैसे पू संसकारी खुलमी जन्म होता है, जब नीच गोत्र कर्म का ओदे होता है, जब उच गोत्र कर्म का ओदे होता है, तो संसकारी परिवा और एक दूसरे को अच्छे लगते हैं एक दूसरे के देखने से शुकink कारता है उच्ढवर करता है। व्यक्तिंस्च का मतलब है जहां सब के सब प्रोस कारी होते ऐसा सथाइस्घ्र कारी परिवार जहां जाने में आते हैं क्योंकि हमारा परिवार है बहुत संस्कार ही है जैन कुल है हमारा हम सब किस कुल में आते हैं उच गोत्र में आते हैं कभी-कभी उनका गोत्र निच्छा है लेकिन कभी-कभी ऐसे लोग भी होते हैं उनका उनके संस्कार बहुत अच्छी होते हैं तो उनके लिए बले गोत्र उनका मतलब उनके परिवार के प्रतिष्ठा नहीं है यह जो बिसकारी परिवार के साथ और निजगोत्र का सम्बद्धे तो संसकारी परिवार के इसे जो गोत्र कर्म है वो कितने प्रकाशे बंददता हैं यानि गोत्र कर्म बंद की कितने कार्ण है तो जो ठानंकstud रहे उसमें भगबार महविर ने गोत्र कर्म बंद ये आठ कार्म बताएं पॉन कोन से जाती कुल बल रूप तब सुरुद लाब अैस्वरे यह जो जाती सबसे पहला है जाती विखती अहंकार करता है अहंकार किसका करता है जाती का अहंकार होता है कुल का कोई अहंकार करता है, कोई अपनी सक्ति, सक्ति का करता है, कोई रूप का करता है, कोई शुरुत का करता है, कोई लाब का करता है, कोई धन का करता है, ये आठ प्रकार के जो चीज है, उनका विक्ति अहंकार करता है, तो जाती का अहंकार किस ने किया, हरीकेश बल, जो पूर्वे जन्ममे वो ब्रह्मद जाती के थे। साधू भने के बाद भी उनको वो आंकार था कि मेरा पुल है बहुत प्रतिष्ठित है बहुत उंचा है ब्रह्मद के उंचा माना जाता था उस समय तो अपने काश्ट का उनको बड़ा घमंड था बड़ा इहो था तो मृत्यू की बाद सादू बने हुए थे इसले वो देवगति में जाते हैं लेकिन देवगति का आविश्य कोन करके वो चंडाल कुल में उत्पन होते हैं और कुरूप उनका सरीर भी उनका नेचर था तो हरिकेस जो थे उनको चंडाल कुल में जन्दम के को लेना परा क्योंकि उन्होंने अपनी जाती का आँकार किया था कहा जाता है जिस चीज का हम अहंकार करते हैं वो फ्यूचर में वो चीज हमें नहीं मिलती हैं तो जाती का अहंकार किया परिणाम सुरुख उनको चंडाल जाती में जन्दम लेना पड़ा है दूसरा है कुल का मद कुल का मद किस ने किया मरीची का प्रशित एक्जामपल है मरीची तीसरा वह था सम्यक्त प्राप्ति के बाद बगवार महायर का जीव नैसार का पहला वह था उसके बाद देवगती में जाता है और उसके बाद तीसरा मोँए मरीची बनता है तो भरत चक्र और दी का पुत्र था मरीची तो मरीची ने भी भगबार उनके जो दादा थे रिश्व उनसे दिख्षा ली थी, तो दिख्षा लेने के बात को इतना कोमल था, राजकुमार था, उनसे सयम जो साधना थी, उनके रिवो कटिन लगने लगे, तो उन्होंने बगवान से निवे दिन क्या मैं ऐसा पाल नहीं सकता हूं, मेरे से दिख्षा नहीं पलेगी, तो मुझे अ साथ साथ में रहता है, और भगवान के समवस्रण के बाहरी रहता है, कोई भी आता दर्शन करने के लोंके, तो वो भगवान के पास सब को भेज़ता था, एक बात भरत चक्रवर्ति ने भगवान रिशव से प्रश्वे किया, प्रभो आपकी सभा में ऐसा कोई व्यक्ति है जो तिर्थंकर बनने वाला हो, तो अगवान रिशव केवल ग्यानी थे, तो केवल ग्यान से उनके माध्यम से उन्हों देखा, कि इस समवस्रण में तो कोई नहीं है, लेगने समवस्रण के बाहर, जो मरीची बेठा हुआ है, तुमारा पुत्र, वो आने वाली, इसी चोब पुत्र, पुत्र मरीची, वो अन्तिम तीर्थंकर बनेगा, उसे पहले अठार्वे भव में मासुदेव भी बनेगा, और तेर्थंकर भी बनेगा, ये सूज, पुस्कबरी, जैसे भरत ने अपने पीतात यथंकर्षी सूनी, और अपने बेटे की बारे में, कोई भी पीता हो, अपने बेटे की बारे में अच्छी बात सुनता है, उनको खुसिभ होती है, तो भरत चक्रवर्दी भी जैसे ही बगवान महाविर की देशना कम्प्रिट होती है उसी समय भरत चक्रवर्दी अपने पुत्र मरीजी के पास आये और कहा आज आपके लिए बगवान एसा एलांस्मेंट किया एसा फर्माया है तो क्या फर्माया मेरे लिए? कहा कि आप इसी अवसरपिण काल में मासुदेव बनोगे अठार विवाउ में और महविदेख शेत्र में आप प्रियमिद्र नाम के चक्रवर्दी बनोगे आउद इसी अवसर पिणी काल के आप अंतिम तिर्थंकर भी बनोगे जैसे ही बात सुने उसी समय वो मरिची नाचने लगा, डांस करने लगा मैं कितना वाग्ये साली है, मेरा कुल कितना वाग्ये साली है मेरे दादा प्रतम तिर्थंकर, मेरे प्रिता प्रतम चक्रवर्ती, मैं मासोदे बनुगा, चक्रवर्ती बनुगा, पर इसी अवसरी बिलनी कालका में अंतिम तिर्थंकरडी बनुगा. इतना अहंकार के आ कुल का परिणाम स्वरुक उन्होंने नेज गोत्र कर्म का मंद कर लिया और जो तेर्थंकर की आत्मा हमेशा ख्षत्रिय कुल में ही उत्पन होती है देकिन मरी जी ब्रामान कुल में उत्पन हुआ भगवार महारिश्राम का जी और तो अरिणगमेशी इत्पन हुए तो उनका का आह रहो क्या बना उनोंने कुल का मद किया धाँ जिस्तित का मद करते हैं वो म recreation वो च reforms के ने मिलती हैं तो कुलम मद मरीशी ने किया बलका मद स्रेणिक राजा ने किया बलका मद कभके जब स्रेणिक शिकार कि ने के गए उच समय उनने एक हिरनी देखी तो जो हिरनी थी वो प्रेगनेंट थी और श्रेणिक राजा सिकार के बड़े सोकिन थे उन्होंने क्या किया तीर चलाएं तीर चल एक तीर शेही दोनों जीवों के एक शाथ अत्या हो जाते हैं उस समय श्रेणिक राजा अपने सोल्डर पे ऐसे थपत पाते हैं और कहते हैं मैं कितना सक्ति साली हूं मेरे जैसा कोई सक्ति साली राजा नहीं होगा ऐसा बल का अहंकार किया उस समय उन्होंने नरगती का अविश्य का बंद कर लिया तो बल का अहंकार किया अब श्रेणिक राजा अभी नार्गी में निर्वल है उस भी नहीं चलता उनका क्योंकि अब जो भी परमाधा भी कष्ट देते हैं उनको भूगना पड़ रहा है यह दिप्योग शाइक सभ्यक्ति हैं इसलिए समतासी भोग रहें आने वाली जो भी सिमे श्रेणिक राजा प्रथम तिर्थं होगे कहा जाता है इस अवसरपणिकाल में सशनत कुमार जैसे कोई सुन्दर ने थे इतना सुन्दर रूप था उनका इतना सुन्दर रूप था उनके रूप की प्रसंसा देवलोग में भी होने लगी इंडर महराज जो होते हैं इंडर प्रत्यक देवलोग के इंडर होते ह इंद्र देवता के बीच में देवता की मिटिंग होती है लोग के लेकिन हमारा और करने के लिए उनका अरुप देखने के लिए जाता हूं तो जैसे ही वो पहुंचते हैं और वू जो बामन का रुप बना करके आते हैं एकदम ओल्ड मेंड के रूप में और गले में जुत्य की माला पेरी गए थी और कहां हम एकदम हीवा आवस्था से निकले थे पहुंचते हैं हम ओल्ड हो गए हैं इसलिए हमें अभी अभी उनका रूप देखना है तो जो बहार बेठा हुआ था गाड जो गाड होता हैं उनसे परमिशन लेकर के और गए जैसे ही रूप देखा वो देखते रहें वास्ता में इंद्र ने जो प्रसंसा आगी थी उससे भी इनका रूप बहुत अच्छा है सब सब्सक्राइब कुमार्शी कहां आपका रूप तो बास्ता में जो जैसे प्रसंसा आपने सुने उससे भी ज्यादा है तो सनतकमा ने कहा अभी मेरा रूप क्या है अभी तो में शो करके उचणा नाइब ड्रेस पहनी हो इह है अभी कोई मिने आभूशं नहीं पहन नहीं कोई मेने प्रेस नहीं पानिये, मेरा रोप देखना हो तो सभाह में देखना, जब में राजा की, जो राजा का सिंगासन होता है, सज्दश करके में तयार होकर के जाऊंगा, उस समय देखना, उस समय बुलाया गया, ब्रामनों को, जो दो देव थे, ब्रामन की रूप में आय इतनी सुन्दर पोशाक हैं तो कहा कि अब देखो सोने का थाल मंगा है उनका थूंको आप जैसी थूंका उसमें कीडे कलबलते ऐसे निकले तो कहा अब आपके शरी में एक साथ सोलरोग पनोगे महारोग उसी समय सलतकुमार चक्रवर्दी को वहिराग भी हो जाता है दिक्षा तरूग रहां कर लि और साथ सू वर्षों तक सयम पाला रूप उनके गारं में शारी में पूर गडुक ने किया था पूर्व ज़र्ब में तपस्या भूद करता था और अहनकार करता था मैं कितना तपशियों, कितना तप करता हूं परिनामस और चपूर गड़ुक बनता है, सादू भी बन गया लेकिन एक उप्वास नहीं नहीं कर पाता था इवन वो समभश्री के दिन भी उप्वास नहीं कर पाता था उनकी इस्तिती ऐसी थी तो तपस्या का आंकार किया तो वो तप नहीं कर बादा था शुत का आंकार किसने क्या स्थुली बद्र ने किया तो उन्होंने क्या किया सिंग का रुप बनाया परिनाम स्थुरुप उन्होंने आंकार किया ज्यान का उनको चौद पूरो का ज्यान अर्थ के रुप में नहीं समझाया क्योंकि उनको लगा बद्र भायुश्वामी को उनको मैंने मिनिंग समझा दिया तो अपना आंकार दिखाने लगे यही मैं सब बातों का मिनिंग बता दूंगा तो यह दो रुपियोग करेंगे इसलिए उन्होंने बहुत निमेधन किया मुझे मिनिंग के साथ आन्तिम जो चतुर्दसपूर가 होए एंचम कितना सुभव में और एस बंधर अतर्दसपूरี่ होए प्रृ यह टाह सुभव Rocin इने को कर्देट के इनको जैसे जैसे लाब होता था तो ज्यादा लोब के कारण क्या है ज्यादा लाब होता था। बुब भुले की काल इतना आशक्त राज्य में रहा रित्ती सित्ती में परिणाम स्वरुप उनको साथ क्री नार्क में जाना पड़ा ऐस्वर्य दसान बद्र राजा उनके पास भोट धन वैभो था उनको बड़ा अहंकार था इस दुन्या में मेरे जीसा कोई धन्वान नही भगवान महाविश्यामीत पता चला राजगरी नगरिम पदारे तो उन्होंने सोचा आज तक कोई दर्षन करने के लिए नहीं गया है वैसे मुझे जाना है तो सारा राज ठाट बाड़ के साब कैसे पता सलेगा मेरे पास इतना धन है वैभो में दिखाने के निवू पूर चलता है और दिज्ञान से देखा दसान बद्र राजा एक तरफ तो महाविर के दर्षन करने के लिए जारे एक तरफ उनकी बीद इतना अहंकार है वैभो दिखाने का मुझे उनकी अहंकार को चूर चूर करना चाहिए एसा सोच करके इंद्र भी उनसे हजार गुना वैभो लेकर के जाता है और जैसे ही दसान बद्र ने लेखा जैसे बग्मान महाविर के दर्षन करने के लिए यह उत्रे और इंद्र भी विमान से निची उत्रे दोनों एक शार लेखा अरे मेरा वैभात उनकी आगे कुछ भी नहीं है में तर जूठा अंकार कर रहा था ल मनुस्य में ताकत है वो सादू बन सकता है देवता रिद्धी सिद्धी में आगे लेकिन वो सादू तो के अस्रामक भी नहीं बन सकता है भगवान तो कहते हैं जहां सुँंद रिवानों प्रिया जैसे आपको सुख हो वैसा करो लेकिन अच्छे कामी विलंब मत करो रॉन दिले मत करो उसी समेदिक साग्राण कर ली इंद्र उनके चरणों में जुकता है कहां रिद्धी सित्धी के मामले में तो में तुम्हारे शागे था लेकिन त्याग के आगे में भी आपके चरणों में बंदन्द करता हैं इसमेर एक आहंकार किसने क्या दसाण बद्र राजाने यह गोत्र कर्म बंद यह आहंकार करते हैं तो गोत्र कर्म का बंद होता है यदि हम आहंकार नहीं करते हैं तो नेच गोत्र कर्म का बंद होता है अगर आहंकार करते हैं तो नेच गोत्र कर्म का बंद होता है यदि आहंक सब्सक्राइड है जिससे गुस्सा भी कमाता है, गुस्सा पर हम कंट्रोल कर सकते हैं यह दि हम जुकते हैं, तो जुकने से हमें आध्यात्मिकलाप भी होता है, आध्यात्मिकलाप नेच गोत्रकर्म का क्षे होता है, और विहवारी कलाप यह होता है, कि हमारा हेल्थ भी अच्छा रहता है, गुरुदेव को तिन बार बंदा कर सकते हैं, सिमंदर भगवान को भी बंदा कर सकते हैं, क्योंकि सिमंदर स्वामी हमारे सबसे लिकट के तिर्थंकर है, महाविदेक शेतर में विराजमान है, इसान कोन में, इसान कोन का मतलम है, इस्ट और नौर्थ का जो कोना होता है, उसक और यह जो गोत्र करम हैं जो उनकी ब्रेशन कितनी कितनी है तो noon time, यानि minimum कम से कम, 8 मूरत. आधिक time यानि maximum 20 करोणा करोण नशाफ गुरुप UV तक है. 20 करोणा करोण साफ गुरुपчит, यदि गोज्य कर्म करबन्द बन घे घे गा, इसका अमादा काल कितना है? क्वें जगन ले अंतर मूरत और उतकरी दुछहजार क्योंकि एक करोड़ा-करोट सागलपम के पीछे 100 वर्श्र का अबादाका pilots होता है क्वेश्ट करोड़ा कर्ष्ट करोड़ सागलपम हैं तो 2000 वर्श्ट का अबादाकान ये 2000 वर्श्र तक आपको कोई भी परिशारी नहीं होगी येकिन जैसे ही 2000 वर्षा कंप्रिट होंगे वह प्रम्हाव डाला शुरू करेगा और गोत्र कर्म कैसा है पोटर के समान है जैसे पोटर होता है उमकार होता है वह क्या करता है छोटे बड़े जैसे जाएं वैसे घड़ों को बनाता है व जाता है जैसे घड़ा होता है किसी घड़े में हम घी बरते हैं किसी घड़े में हम पानी बरते हैं किसी घड़े में कोई व्यक्ति सराबी बरता है किसी में जूस भी बरता है अलग-अलग चीज हम डालते गड़े में वैसे ही कोई जी अच्छे पलमुत्पन हो जाता है जेसे पोटरमेन होता है चोटे बड़े घड़ों को मतलता है यान था को दो नीच गोत्र कर्म भूबने के भी आठ कारण तो इन जाती विसिष्टता अताप्ने कुल भी शिष्टता बाल रूप शुरुत लाब अईस्वरा निच गोत्र कर्म बंद के जो निच गोत्र कर्म की उदेशी चीव इन आड़ बातों में गीनता को प्राप्त होता है और जब उच गोत्र कर्म का बंद होता है तब सब कुछ अच्छा मिलता है ज्यान भी अच्छ कर शक्ता है और गोत्र कर्म का बंद है पहले से tow़्य कुणिस्तां तक होता है इसका बंद पहले से दस्रीो कुणिस्तां तक होता है और इसका कर्म का उपसम युक्षयो अप्saम नहीं होता। यानि गोत्र कर्म का उप्षम भी नहीं होता है, गोत्र कर्म का ख्षय ही होता है, क्योंकि चोड़ी पुनिस्तान में जब जीवशिद्ध होता है, उस समय क्या होता है, जो अगाती कर्म होते हैं, ये गोत्र कर्म भी अगाती कर्म है, उस समय वेदनिये नाम गोत्र, और इसका उपसम भी नहीं होता है इस प्रकार गोत्र कर्म की हमने संक्षेप में चर्जा की मैं इससे संबने कोई प्रश्ट दभू सकते हैं इसी आसा के साथ ओम अराम ओम अर्भू वंदा मेरा फ्रॉष्ण है आप बोले ना उतक्रिष्ट दो हजार वर्ष तक रहेगा बैद अप्रिश्ट ब्यस करोड़ा करोड सागरुपा तो मतलब वह कैसे बान चकते वंदा में इतना उतक्रिष्ट भाव रहना तोड़े करें आम इस करोड़ा करोड जैसे मुँनिय करणा करोड़ सागुरुप कि यानावारणी दर्शनावरणी वो 30 करोड़ सागुरुप देतों पीस है, जो भी कर्म मनता है वो सागुरुपम पन्रुपम देचा किटा explorer हो दस तो अवर्वान जिनम लेना हैите दस कोड़ा पूंद पर किसी के एक सागरुपम का भी बन सकता है किसी का दो सागरुपम का भी बन सकता है किसी का दस भी बन सकता है अलग अलग है पर संबनी जिल मरीची का 10 करोरा क्रोडी कैसे सकता है, एक अपसर बिनी तो 6 करोरा क्रोडी कही होते है, वो तो उस अपसर बिनी में ही बन गया 24 में तिर्थांकर